राश्टिये शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षन परिशत की केंद्रिये शैक्षिक प्राध्योगी की संस्थान द्वराप्रस्तु थे धनी कायरेक्रमों की शंखला क्या है हमारे चारों ओर क्या है हमारे चारों ओर भूगोल शिक्षन के कारेक्रमों की शंखला के अंतरगत अब प्रस्तुत है उच्चतर माध्धमिक कक्षा के चात्रों हे तु एक वारता वारता का यह कारेक्रम NCE 8 द्वरा प्रकाशित भूगोल की पाठ्थे पुस्तक भौतिक भूगोल के मूल सिध्धान्त में संकलित पाठ पर आधारित है वारता का शीर्षक है वायू मंडल संघटन एवं संरचना वायू मंडल गैस का एक आवरण है जो भूप्रिष्ट के ऊपर हजारों किलो मीटर की उचाई तक फैला हुआ है प्रित्वी पर अधिकांश जीवन वायू मंडल की तली जहां स्थल तथा महासागर मिलते हैं पर मौजूद है जीवन प्रक्रियाओं का अस्तित्व इससे जुण हुआ है मानव पर वायू मंडल का नकेवल प्रत्यक्ष प्रभाव है बलके प्राकृतिक वनस्पति, मृदा एवं स्थलाकृति के माध्यम से अप्रत्यक्ष भी परियावरण के चार प्रमुक घटकों में से वायू मंडल सबसे अधिक गतिशील है क्योंकि इसमें होने वाले परिवर्तन नकेवल एक मौसम से दूसरे मौसम तक सीमित हैं बलकी एक बहुत छोटी अवद ही अर्थात कुछ ही घंटों में हो जाते हैं कुल वायू मंडल का 99 प्रतिशत भाग भू प्रिष्ट से 32 किलोमीटर की उचाई तक सीमित है और गुरुत्वा कर्षन बलद्वारा प्रित्वी से जुड़ा हुआ है वायू मंडल को उर्जा सूरि से मिलती है वायू मंडल की उत्पत्ती आज का वायू मंडल पांच अरब वर्ष पहले ठंडे कणू, मुख्य रूप से लोहे एवं मैगनीशियम सिलिकेट लोहे एवं ग्रेफाइट के अभिवर्धी द्वारा शुरू हुए बहुत धीमे परिवर्तनों का परिणाम है उस समय प्रित्वी इतनी छोटी थी कि ये हलकी गैसों के आध्य वायू मंडल को अपने से जोड कर नहीं रख सकी गुरुत्वा कर्शन विखंडन तथा रेडियो धर्मी क्षते से प्रित्वी गर्म हुई और इस से प्रित्वी के पदार्थों में भिन्नत आई जिससे प्रित्वी के केंद्र में ठोस निकल लौह धातु निर्मित क्रोड द्रव लौह सिलिकेट खोल मैंटल तथा स्थल मंडल की रचना हुई इस प्रक्रिया में गैस का निकास हुआ जिससे एक नए वायू मंडल एवं जल मंडल की रचना हुई इस प्रकार बना वायू मंडल मुक्त ऑक्सीजन से वंचित था पर इसमें मेथैन, 10-68 प्रतिशत अमोनिया, 10-15 प्रतिशत कार्बन डायोकसाइड तथा 60-70 प्रतिशत जल वाश्प मौजूद थे कार्बन, नाइट्रोजन, ओक्सीजन तथा हाइड्रोजन के योगिकों की उत्पत्ति, उर्जा स्रोतों जैसे बिजली का चमकना, सौर विकिरण, अत्वा रेडियो धर्मी विसर्जन से हुई तत पर शात मूसलाधार वर्षा शुरू ही, लेकिन भूप्रिष्ट पर आने से पहले ही वर्षा की बूदें वाश्प में बदल गई क्योंकि उस समय प्रिथवी बहुत गर्म थी वाश्पन एवं वर्षण की चक्रकार प्रक्रिया से प्रिथवी और ठंडी हुई अंत में जब भूपरपटी परियाप्त ठंडी हो गई तो काफी लंबे समय तक चलने वाली मूसलाधार वर्षा से महासागरीय द्रोणिया भर गई कार्बन डायोकसाइट और भूपरपटी के सिलिकेट के मध्य हुई प्रतिक्रिया के परिणाम स्वरूप कार्बोनेट का निर्मान हुआ अता कार्बन डायोकसाइट धीरे धीरे वायु मंडल से लुप्त हो गई इस प्रकार तीन अरब वर्ष पहले अपने परिवेश में अड़ूओं पर निर्भर अवायवीय जैव रासाइनिक जीव के रूप में जीवन प्रक्रिया आरंब हुई लगभग दो अरब वर्ष पहले जैव विकास ने एक अन्य क्रांतिकारी कदम बढ़ाया कुछ जीव अपने अस्तित्व की विधा को किणवन एवं जैव रासाइनिक संस्क्लेशन से प्रकाश संस्क्लेशन तथा श्वसन की अधिक प्रभावी प्रक्रियाओं में बदलने में सफल हुए इससे ओक्सीजन का विमोचन तथा मृदा में नाइट्रोजन का स्थरी करण हुआ जो जीव मुक्त ऑक्सीजन को सहन नहीं कर सके वे अधिक सक्षम श्वसन करने वाले जीवों द्वारा आन्शिक रूप से हटा दिये कए वायू मंडल में कार्बन डायोकसाइट की मात्रा कम हुई उजोन ने प्रित्वी पर आने वाले परा बैंगनी विकरण के विरुद्ध एक परदे या आवर्ण का काम किया तथा जैविक निक्षेप कोईले एवं तेल भंडारों के रूप में संचित होने लगे इन सभी घटनाओं ने मौलिक रूप से प्रित्वी के भूरसायन को परिवर्थित कर दिया इससे उन अधिकांश रासायनिक तत्वों के चक्रों का पुनह अभिविन्यास हुआ इस प्रकार प्रित्वी के वायू मंडल के संगटन ने वर्तमान रूप लिया कि आए हमारी चारों और अब है आप सुन रहे थे ये वार्ता विशे संयोजन प्रोफेसर राम जन्म शर्मा, विशे संपादन आर्पी मिश्रा, आलेक, एम एन कॉल तथा आरके गंजु, नर्मान संचालन, प्रभुदयाल खट्टर, वाचन स्वर, संजय कुमार, ध्वन्यंकन, सतीश लाळे और दीपक पांडे, नर्मान सहयोग, नर्मान एवं प्रस्तुती, वन्दना अरि मर्दन